आप सब कैसे हैं उमीद है सब ठीक ठाक होंगे वेल्कम बैक टू माइ चैनल आज जो है मैं आप लोगों के लिए आलू के समुजे की रासपी लेके आई हूँ मैंने आप लोगों को पहले समुजा पट्टी और स्प्रिंग डॉल शीट से खाई है तो इसके बाद मैंने सोचा कि आलू की समुजा की रेसिपी बताई जाए तो आप इसको बनाकर आराम से फ्रीज कर दें और अगर आप लोगो को कीमे की रेसिपी चाहिए तो मेरे चैनल प के कटी यकी मिर्च मताबे का अदा मर्जी तो बाद के कम अरजादा कर सकते हैं अब इसके लिए हैं इसमें अब धा डालेंगे एक टी स्पुन सौफ डालेगे और क्यूमिन सीट यो है कि 1 टीस्पून तालेंगे साबिक जो ए और कलॉन जी जो है कि वह वन टीस्पून डालेंगे और बस हलका सा इसको भूनेंगे तेल में तेल जो है बिल्कुल कम रखिएगा एक टीस्पून ही डालिएगा इससे यह होगा कि समोसों में एक बहुत अच्छा फिलेबर आ जाएगा तो आप इस तरह से बना कर देखें बहुत ही जबदा समोसे बनेंगे अब इसमें जो है मैंने एक टेबिल स्पून जो है चौब प्यास जाले है तीन टेबिल स्पून और खरा धनिया आधा कप के करीप बारी काट के डाले है इस सब चीजों से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और फिर इसमें मैंने एक कुप के करीप मटर डाले है हलका बो बॉयल किया हो है हाफ बोयल किया हो है यह मटर आप तो मटर की जगह पे आप छोले भी डाल सकते हैं या अगर आप दोनों ही चीज ना डालना चाहें तो भी बहुत मैसे की दनेगे इस तरह से जब यह बैटर तयार हो जाएगा तो फिर हम जो है दो टेबिल स्पून पानी लेकर उसमें दो टेबिल स्पून के करीब मैदा घूल लेंगे यह सलरी सी बन जाएगी लगी की तरह से इसको हम चिपकाने के तौर के लिए उस करेंगे अभी जो हमने समोसा शीट्स अगरा त्यार की थी तो अब इस से जो हम समोसे त्यार करेंगे आलो की समोसे की में की समोसे की रहसे भी पहले से मेरे चैनल पर माझूद है वीवर्स तो आप जो है वहां से देख लें अब इस तरह से जो है सारे समोसे आप भर लें और इसको फिर ट्रें में फैलाकर फ्रिजर में जो है सक्त कर लें इसको बिल्कुल जब एक दफ़ा वह जम जाए तो फिर जो है जिब लॉफ बैग में डाल के या किसी कंटेंडर में डाल के आप रख देंगे और ये पूरे महीने बिल्कुल ठीक रहेंगे अराम से जब जरुवत हो तो आप निकाल के तर लें अगर ये दो चार काम प्रैप अप कर लें पहले से तो फिर रमजानों में जो है बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता अफ़ता त्यार करने में इस तरह से सारे समुसे रेडी कर लें अबीड है कि आप लोगों को समझ आ गया हुआ इस तरह से फिल करना है तो ये रेस्पी जरू ट्राइक कीजिएगा और इस तरह से ही आलू का मेक्श्यर आप आया बनाएं बहुत ही टेस्टी बनता है बनाइब है अब जो है मैं आप लोग वो फ्राइ करके दिखाती हूं मेडियम हॉट ओयल में जो है आप इसको डालें अगर आपने फ्रीजर से निकाला है तो मेडियम टू लो रखेंगे फ्लें ताकि आइस ता इस ता पके लेकिन चुके मैंने तो अभी फ्रेश बनाया है तो मैं मेडियम आच पे जो इसको फ्राइ कर रही हूं दोनों तरस से जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसको जो फिर हमें डिशाउट करती हूं इसको जो आप किसी भी चटनी के साथ या कैचप के साथ सर्फ कर सकते हैं ब जित के लोगों के अलड़के हैं खुश रहें और खुश्या बाते हैं अल्लाहाफिज क्षब पुश्याइ कर दोश्याइ पदा प्यान हैं अल्लाहाफिघ और खुश्याइ